नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और Gadgets 4 You के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते ही हैं कि samsung ने इंडिया में रिसेंटली लॉन्च किया है samsung का galaxy F62 और दोस्तों जिस प्राइस में इस डिवाइस को लॉन्च किया गया है, हम ये कह सकते हैं कि नो डाउट एक और बहुत ही अग्रेसिव कॉम्पिटिटर हमको देखने को मिलता है इस मार्केट में। या फिर दोस्तों ये कहना भी बिल्कुल गलत नहीं होगा कि जो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये का प्राइस सेगमेंट है, या फिर आप कह सकते हैं थोड़ा सा और ऊपर छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस हज़ार रुपये तक के प्राइस सेगमेंट को यहाँ पे थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दिया है Samsung Galaxy F62 ने। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, चलिए एक डिटेल comparison करते हैं Samsung Galaxy F62, OnePlus Nord और realme x7 के बीच में, ताकि हम जान पाएँ कि इस प्राइस रेंज में हमें क्या-क्या चीज़ देखने को मिलती है, f62 हमें क्या ऑफर कर रहा है और जो बाकी कंपटीशन ब्रांड है वो क्या ऑफर कर रहे हैं, ताकि हम कंक्लूजन पे पहुंच पाएँ कि samsung का galaxy F62 कैसा फ़ोन है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप भी जाना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों मैं अग्रेसिव प्राइसिंग की बात कर रहा था, तो चलिए सबसे पहले आपको प्राइस बता दूं। जो samsung का galaxy F62 है इसका स्टार्टिंग प्राइस है तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जहां पर हमें मिलेगा छः जी बी रैम के साथ में एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। हालांकि यहाँ पर आई सी आई सी आई बैंक का एक बहुत अच्छा ऑफर दिया गया है, जहां पर आप पच्चीस सौ रुपये का इंस्टेंट कैशबैक ले सकते हैं, मतलब कि यह फ़ोन हमें मिलने वाला है सिर्फ इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में। वहीं अगर मैं बात करता हूँ realme x7 की, तो इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और हाँ, अगर मैं बात करता हूँ oneplus nord की, तो इसका जो छः जी बी रैम वेरिएंट वाला ऑप्शन है वो लगभग पच्चीस हज़ार रुपये मिलता है। जो आठ जी बी रैम वेरिएंट वाला ऑप्शन है वो लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये मिलता है। तो ये दोस्तों प्राइसिंग हमको देखने को मिलती है इन तीनों ही फ़ोन्स की। चलिए अब comparison को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इन फ़ोन्स के डिज़ाइन के साथ में। तो जो रियर डिज़ाइन है दोस्तों, ये मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि ये सब्जेक्टिव होता है। कुछ लोगों को पसंद होता है ग्लॉसी डिज़ाइन, कुछ लोगों को मैट फिनिश पसंद होता है, लेकिन यहाँ पर ये तीनों ही फ़ोन हमें देखने को मिलते हैं ग्लॉसी फिनिश के साथ में। और दोस्तों इस बार samsung ने डिज़ाइन में थोड़ा सा और अच्छा काम किया है, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है लेज़र ग्रेडेड फिनिश। तो Samsung Galaxy F62 का डिज़ाइन नो डाउट काफ़ी अच्छा है। Realme x7 का डिज़ाइन भी मैं कहूँगा कि नो डाउट अच्छा आपको देखने को मिलता है और थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग डिज़ाइन बनाने की कोशिश की गई है realme x7 में भी। हालांकि यहाँ पर भी आपको एक सिंपल सोबर सा कलर भी देखने को मिल जाता है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ oneplus nord की, तो यहाँ पे हालांकि कोई ग्रेडेड फिनिश तो नहीं है, लेकिन इसका भी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। तो दोस्तों ये तो लुक वाली बात थी जिसको कि हम कवर लगा के वैसे तो छुपा देते हैं, लेकिन फिर भी ये सब्जेक्टिव होता है कि आपको कौन से फ़ोन का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आ रहा है। लेकिन हाँ, डिज़ाइन में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि अगर नहीं हो तो थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर होगी। जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं थ्री पॉइंट फाइव जैक की। अब ये oneplus nord और realme x7 में हमें देखने को नहीं मिलता है, लेकिन samsung के galaxy F62 में दिया गया है, तो ये एक अच्छी बात है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों सिम स्लॉट की, तो realme x7 और oneplus nord में आपको सिर्फ दो सिम कार्ड के साथ में मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन दिया जाता है, जबकि Samsung Galaxy F62 में आप दो सिम कार्ड तो लगा ही सकते हैं, साथ ही यहाँ पर आपको डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट भी दिया गया है, मतलब दो सिम कार्ड के साथ में आप मेमोरी कार्ड भी लगा पाएंगे। तो ये दो एडवांटेज मुझे सबसे अच्छे देखने को मिले हैं Samsung Galaxy F62 में, जो कि इन दोनों फोन्स में नहीं है। तो डिज़ाइन में दोस्तों कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया।
इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ थिकनेस की, तो F sixty two nine point five M की थिकनेस के साथ में आता है, जबकि realme x7 और oneplus Nord 8.2 और 8.3 एम एम की थिकनेस के साथ में आते हैं। अब दोस्तों ये डिफरेंस तो हमको देखने को मिलेगा ही, क्योंकि f62 आता है सात हज़ार एम एच की battery के साथ में, जबकि realme x7 या फिर oneplus Nord हमें इकतालीस सौ पंद्रह एम एच और तियालीस सौ दस एम एच की battery के साथ में देखने को मिलते हैं। तो नो डाउट battery बड़ा होगा तो थोड़ा सा थिकनेस तो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा ही। फ्रंट डिजाइन की बात करते हैं तो तीनों ही फोन हमें पंच होल डिस्प्ले के साथ में देखने को मिलते हैं। अब samsung इसे कहता है इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले, बाकी दूसरे ब्रांड्स इसे इन डिस्प्ले camera या फिर कुछ और नाम से भी देते हैं, मतलब पंच होल डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों कुछ ऐसा था डिज़ाइन इन तीनों ही फ़ोन्स का। अब अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों डिस्प्ले की, तो यहाँ पे जो कंपटीशन है वो थोड़ा सा और आगे आ जाता है, क्योंकि तीनों ही फ़ोन्स आते हैं एमोलेड पैनल के साथ में। लेकिन यहाँ पे भी एमोलेड की जो कैटेगरी है वो अलग-अलग है। जैसे कि oneplus nord में आपको मिलता है fluid AMOLED display, realme X7 में दिया गया है सुपर एमोलेड पैनल, जबकि अगर मैं बात करता हूँ Samsung Galaxy F62 की, तो यहाँ पे दिया गया है सुपर एमोलेड प्लस। जी हाँ, ये एक और स्टेप आगे है। और थोड़ा सा डिफरेंस मैं आपको बता दूं कि जो सुपर एमोलेड प्लस है ये सुपर एमोलेड या फिर फ्लूइड एमोलेड से थोड़ा सा पतला होता है और थोड़ा सा लाइट वेट भी होता है, और इसीलिए हम देख सकते हैं जो टच रिस्पॉन्स है वो हमें बेटर देखने को मिलेगा। या फिर अगर मैं बात करता हूं दोस्तों डिस्प्ले परफॉर्मेंस की, जैसे कि कलर्स हम देख सकते हैं वो और ज़्यादा वाइब्रेंट हैं, या फिर अगर मैं बात करता हूँ कॉन्ट्रास्ट की, तो वो भी हमें बेटर देखने को मिलता है samsung के सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले में। और नो डाउट ये oneplus Nord और realme x7 से बेटर आपको देखने को मिलेगा। स्क्रीन साइज भी आपको 6.7 इंचेस मतलब बड़ा देखने को मिलता है f62 में, बाकी दोनों फोन 6.4 इंचेस के आसपास आपको देखने को मिलेंगे। तो ऐसे कुछ डिफरेंसेस हमको देखने को मिलते हैं दोस्तों इन फोन्स के डिस्प्ले में। चलिए दोस्तों अब बारी है इन तीनों ही फोन्स के परफॉर्मेंस comparison की, जो कि मैं समझता हूं कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। दोस्तों आपको बता दें कि realme x7 में दिया गया है MediaTek का Dimensity 800U chipset. अगर मैं बात करता हूं oneplus Nord की, तो यहाँ पे दिया गया है Snapdragon 765G chipset, जबकि अगर मैं बात करता हूं Samsung Galaxy F62 की, तो यहाँ पे दिया गया है Exynos का 9825 चिपसेट। अब दोस्तों आपको थोड़ा सा याद करा दूं कि Exynos 9825 चिपसेट हमें Note 10 Plus में देखने को मिला था, मतलब एक फ्लैगशिप चिपसेट हमें samsung की तरफ से देखने को मिल रहा है। अब ये तो हमने काफ़ी बार सुन लिया कि नो डाउट ये एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। तो चलिए प्रैक्टिकल comparison करते हैं और जानते हैं कि कितना पावरफुल है और ये कैसे कंप्लीट कर सकता है स्नैपड्रैगन 765G और MediaTek के Dimensity 800U chipset के साथ में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप बेंचमार्क स्कोर देख सकते हैं और यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा बेंचमार्क स्कोर हैं वो है Samsung Galaxy F62 के। दोस्तों एक और बात आपको बताना चाहूँगा, Samsung Galaxy F62 आता है UFS 3.0 storage के साथ में, जबकि oneplus Nord और realme x7 में देखने मिलते हैं UFS 2.1 storage के साथ में। चलिए अब चलते हैं थोड़ा सा प्रैक्टिकल comparison की तरफ, जहां पे हम करने वाले हैं speed test comparison. Speed test comparison में होंगे दो राउंड। पहले राउंड में हम करने वाले हैं एप्लीकेशन को लॉन्च और साथ ही यहां पर रैम मैनेजमेंट को भी चेक करेंगे। तो चलिए speedtest comparison के फर्स्ट राउंड को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं तीनों ही फोन में है सेम एप्लीकेशन सेटअप। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस राउंड को।
और दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं final score two minute and twelve second का टाइम हमको देखने को मिल रहा है f62 में। OnePlus Nord एक सेकंड लेट था, दो मिनट और तेरह सेकंड, जबकि अगर हम बात करते हैं realme x7 की तो वो करीब दस सेकंड लेट था, दो मिनट और बाईस सेकंड का टाइम हमको देखने को मिल रहा है। हालांकि f62 और oneplus nord में बहुत ज़्यादा टाइम डिफरेंस हमको देखने को नहीं मिला, लेकिन जब मैं एप्लीकेशन को ओपन कर रहा था तो वहाँ पे एप्लीकेशन ज़्यादा स्मूथ ओपन हो रही थी f62 में। तो दोस्तों पहले राउंड का विनर होता है Samsung Galaxy F62। अब दोस्तों हम आ गए हैं सेकंड राउंड की तरफ, जहाँ पे हम एक वीडियो को रेंडर करेंगे और ये वीडियो रेंडर हम करने वाले हैं फिल्मोरा गो के थ्रू। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी फ़ोन्स में है सेम वीडियो क्लिप और हम इसे रेंडर करने वाले हैं 720 पिक्सल्स के साथ में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन सा फ़ोन कितनी देर में और कितने समय में इस वीडियो को रेंडर कंप्लीट करता है। और दोस्तों इस राउंड में भी पहले वीडियो रेंडर कंप्लीट कर लिया है Samsung Galaxy F62 ने। हालांकि यहाँ पर भी हमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिला और OnePlus Nord यहाँ पर भी वीडियो कंप्लीट कर चुका है, कुछ तीन या चार सेकंड का डिफरेंस था। और अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों realme x7 की, तो यहाँ पे जो डिफरेंस था वो बारह तेरह सेकंड का था। तो दोस्तों ग्राफिक परफॉर्मेंस में भी हमें बेटर देखने को मिल रहा है Samsung Galaxy F62। तो दोस्तों ये था speedtest comparison इन तीनों ही फ़ोन्स के बीच में। और दोस्तों जैसा हमको सुनने को मिल रहा था कि एक्सिनोस का 9825 चिपसेट एक पावरफुल चिपसेट है, ऐसा ही हमें देखने को मिला है। जी हाँ, हमने यहाँ पर कंपेयर किया और ये इन दोनों ही चिपसेट के comparison में ज़्यादा फास्ट था। तो दोस्तों यहाँ पर डेफिनेटली samsung की तरफ से हमें अब परफॉर्मेंस ओरिएंटेड फ़ोन्स भी देखने को मिल रहे हैं और जैसा कि हमें samsung के galaxy F62 में देखने को मिल ही चुका है।
चलिए अब चलते हैं दोस्तों तीनों ही फोन्स के camera comparison की तरफ। तो यहाँ पर भी इंटरेस्टिंग comparison होने वाला है क्योंकि दोस्तों realme x7 और Samsung Galaxy F62 ये हमें देखने मिलते हैं 64 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में, और यहाँ पर जो oneplus nord है ये दिया गया है 48 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में। और दोस्तों यहाँ पे इंटरेस्टिंग ये भी है कि Sony IMX682 sensor के साथ में आपको मिलता है f62, जबकि यहाँ पर realme x7 में आपको samsung का सेंसर देखने को मिलता है। और अगर मैं बात करता हूँ 64 मेगापिक्सल के camera सेंसर की, तो Sony IMX682 या फिर 686 को सबसे अच्छा माना जाता है। वहीं पे 48 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है oneplus nord में, तो ये तो खैर बहुत ज़्यादा पीछे रह जाता है। चलिए मैं आपको कुछ camera सैंपल्स दिखाता हूँ। तो सबसे पहले तो आप ये पिक्चर देख सकते हैं दोस्तों, जहाँ पे क्लियरली डायनेमिक रेंज आपको बहुत अच्छी देखने को मिल रही है f62 में, अगर मैं कंपेयर करता हूँ realme x7 या फिर oneplus nord की पिक्चर के साथ में। इसके अलावा दोस्तों जो सब्जेक्ट पे डिटेलिंग है वो भी आप जूम करके देख सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा क्लियर हमको देखने को मिल रही है f62 में, अगर मैं कंपेयर कर रहा हूँ realme x7 और oneplus nord से। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि oneplus nord या फिर realme x7 की पिक्चर आपको बहुत ख़राब देखने को मिल रही है, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, जी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर हम कंपेयर कर रहे हैं तो f62 comparatively better है। इसके अलावा अगर आप इस पिक्चर की बात कर रहे हैं जो कि क्लोजअप शॉट है, और यहाँ पे भी आप कलर्स देख सकते हैं। एक्चुअल में क्या होता है कि जो क्लोजअप शॉट्स होते हैं वहाँ पे कलर बिल्कुल चेंज हो जाते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं oneplus nord की पिक्चर में। हालांकि realme x7 यहाँ पर बहुत अच्छा काम कर रहा है और ये आप कह सकते हैं सिमिलर है f62 के, लेकिन oneplus nord यहाँ पर बहुत अच्छा काम नहीं कर पा रहा है। तो f62 और realme x7 की पिक्चर यहाँ पर काफी अच्छी हमको देखने को मिली। वैसे कुछ पिक्चर्स आप और भी देख सकते हैं जो कि ऑटो मोड से ली गई हैं और यहाँ पर भी हमें ऐसे ही रिजल्ट देखने को मिले। चलिए अब अगर हम बात करते हैं पोर्ट्रेट मोड की, तो रिजल्ट्स और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं f62 की पिक्चर में जो बैकग्राउंड ब्लर है ये आपको बिल्कुल प्रॉपर देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट जो एज डिटेक्शन है ये भी हमें अच्छा देखने को मिलेगा और जो कलर्स हैं ये भी हमें अट्रैक्टिव देखने को मिल रहे हैं। तो आप यहाँ पर realme x7 और oneplus nord की पिक्चर से भी इसे कंपेयर कर सकते हैं। मुझे तो f62 की पिक्चर बेटर देखने को मिल रही है, बाकी आप बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में आपको क्या लग रहा है। अल्ट्रा वाइड पिक्चर्स की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपको बता दूं कि 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर आपको देखने को मिलता है f62 में। बाकी दोनों फोन्स में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर दिया गया है और इमेजेस आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ मैक्रो सेंसर की, तो oneplus nord और realme x7 में ये 2 मेगापिक्सल का है, जबकि f62 में ये 5 मेगापिक्सल का है। तो यहाँ पे भी आप कुछ इमेजेस देख सकते हैं। वीडियो की बात करते हैं तो तीनों ही फोन्स के रियर कैमरे से आप 4K के साथ में 30 FPS record कर सकते हैं और ये वीडियो सैंपल भी 4K 30 FPS पे ही शूट किया गया है। तो वीडियो क्वालिटी आप यहाँ पे देख ही सकते हैं। फ्रंट कैमरा से लिए गए कुछ camera सैंपल्स भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको बता दें कि 32 मेगापिक्सल का सेल्फी camera आपको f62 और oneplus nord में देखने को मिल रहा है। oneplus nord में आपको एक अल्ट्रा वाइड सेंसर भी देखने को मिलता है 8 मेगापिक्सल का फ्रंट की साइड में, और वहीं realme x7 में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट camera दिया गया है। तो दोस्तों ये था camera इन तीनों ही फोन्स का। नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको कौन से फ़ोन का camera बेटर देखने को मिल रहा है, जो इमेजेस हैं वो कौन से फ़ोन की आपको बेटर देखने को मिल रही हैं।
चलिए अब अगर हम बात करते हैं battery की, तो खैर आपको ये पहले ही बता चुके हैं कि Samsung Galaxy F62 आता है सात हज़ार एम एच की battery के साथ में, इकतालीस सौ पंद्रह एम एच की battery के साथ में आता है oneplus nord, और वहीं तियालीस सौ दस एम एच की battery के साथ में आता है realme x7। वैसे ऑलरेडी हम battery drain test अपलोड कर चुके हैं जहां पे लगभग ग्यारह घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिला था। जी हाँ, कंटिन्यू स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिला था Samsung Galaxy F62 में। realme x7 लगभग आठ घंटे, जबकि oneplus nord लगभग छः घंटे के आसपास हमको यहाँ पे देखने को मिला। आप चाहें तो पूरा वीडियो देखिएगा, हर एक चीज़ आपको डिटेल में देखने को मिल जाएगी। charging स्पीड की बात करते हैं तो 25 वाट का charging सपोर्ट आपको देखने को मिलता है f62 में, तो करीब दो घंटे का समय लगेगा zero to hundred percent charge करने में। realme x7 को करीब 55 मिनट का टाइम लगता है क्योंकि यहाँ पे 50 वाट का charging सपोर्ट दिया गया है, जबकि oneplus nord को करीब एक घंटा लगता है, यहाँ पर आपको 30 वाट का charging सपोर्ट दिया गया है। अब यहाँ पर f62 में battery ज़्यादा है तो थोड़ा सा आपको charging टाइम ज़्यादा देना ही पड़ेगा क्योंकि सात हज़ार एम एच का battery है, तो यहाँ पर इतना टाइम तो दोस्तों लगने ही वाला है। और वैसे अगर आप battery को पूरा चार्ज कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि दो दिन से पहले आपको फ़ोन को चार्ज करना पड़ेगा, क्योंकि 11 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम का मतलब समझ सकते हैं आप, और वहाँ पे भी हम एक्सट्रीम यूज़ कर रहे थे तो battery बैकअप भी आपको कमाल का देखने को मिलने वाला है f62 में। सिक्योरिटी की बात करते हैं तो realme X7 OnePlus Nord में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल रहा है। परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था, काफ़ी एक्यूरेट और फास्ट हमको देखने को मिलते हैं, जबकि f62 में हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। हालांकि यहाँ पर भी सुपर एमोलेड डिस्प्ले यूज़ किया गया है तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया जा सकता था। अब ये क्यों नहीं दिया इसके बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर का परफॉर्मेंस है ये हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। यूआई की बात कर लेते हैं दोस्तों, और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। oneplus nord में ऑक्सीजन ओएस आपको देखने को मिलता है और oneplus nord अभी काम कर रहा है एंड्रॉइड 10 के साथ में। अगर मैं बात करता हूँ realme x7 की, तो ये भी आपको मिलता है Realme UI के साथ में और अभी ये काम कर रहा है एंड्रॉयड 10 पर। और अगर मैं बात करता हूँ f62 की, तो ये आपको मिलता है samsung के वन you आई 3.1 वर्जन के साथ में और अभी ये काम कर रहा है एंड्रॉयड 11 पे, मतलब आपको लेटेस्ट एंड्रॉयड के साथ में देखने को मिलता है f62। और ये जो वन you आई 3.1 है ये भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज है और साथ ही यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे कस्टमाइज फीचर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों f62 के दो और चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगती हैं और वो हमें Realme या फिर OnePlus में तो क्या किसी और ब्रांड में देखने को नहीं मिलती हैं। सबसे पहले तो Samsung पे, जी हाँ, Samsung पे का फुल वर्जन आपको देखने को मिलता है f62 में, तो आप अपने सारे कार्ड्स यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं Samsung पे के थ्रू। तो ये अच्छी बात है कि ए सीरीज़ के अलावा किसी और सीरीज़ में हमें Samsung पे का फुल वर्जन देखने को मिला है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ नॉक्स सिक्योरिटी का, तो नॉक्स सिक्योरिटी का भी फुल वर्जन आपको देखने को मिलता है f62 में, तो आपका फ़ोन कंप्लीटली सिक्योर है नॉक्स सिक्योरिटी के साथ में। और यहाँ पर हमें सिक्योर फोल्डर जैसे फीचर भी देखने को मिल जाते हैं और जी जैसा फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिसके बारे में हमने एक डेडिकेटेड वीडियो किया है, लिंक आपको ऊपर दे दूंगा कि ये कैसे काम करता है। तो ये और एक्स्ट्रा फीचर आपको देखने को मिलते हैं f62 में। तो दोस्तों ये था एक पूरा डिटेल comparison इन तीनों ही फोन्स के बीच में।
बहुत सारी चीज़ें अलग थी, काफ़ी सारी चीज़ें सिमिलर थी, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं बेटर है samsung का galaxy F62 और एक नहीं बल्कि काफ़ी सारी चीज़ों में। फिर चाहे मैं बात करता हूँ यहाँ पे डिस्प्ले की तो सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले था, फिर चाहे मैं बात करता हूँ परफॉर्मेंस की तो एक पावरफुल परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, या फिर अगर मैं बात करता हूँ camera की तो camera भी अच्छा है, और battery की बात करता हूँ तो वहाँ पर तो डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा था। तो दोस्तों नो डाउट एक अग्रेसिव कंपटीटर आपको देखने को मिलता है samsung की तरफ से, और ये सारी चीज़ें पहले हमें samsung की तरफ से देखने को नहीं मिलती थी, लेकिन अब ये अवेलेबल हैं। तो मुझे तो इन दोनों ही फ़ोन्स के comparison में Samsung Galaxy F62 better मिला है। बाकी आप बताइएगा कि आपके क्या व्यूज़ हैं, वो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए दोस्तों बस यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियोस देखना, चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।